सो फ्रेंड, आज हम आए हैं Lumding का एक गांव जो जिसका नाम है 3 नंबर Hatikhali गांव। तो ये Lumding टाउन से करीबन आपका 6 किलोमीटर डिस्टेंस होगा इस गांव का, और ये लगभग आपका aptf कैंप से 1.5 किलोमीटर ही होगा। तो ये aptf कैंप के बगल से जो कच्चा सड़क है ना, उसी से होके अंदर जाना पड़ता है। ये वो गाँव तो एकदम बिल्कुल कच्चा सड़क है, आप देख सकते हो सड़क यहाँ तक अभी तक कोई पक्की सड़क का कोई नामो निशान नहीं है। और ये एक छोटा सा गांव है, aptf कैंप के बगल से जो रास्ता निकल गया ना, इसी से आपको आना पड़ता है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर पूरा जो गांव वाला माहौल है ना, कुछ इस तरह से। और यहाँ दूर से देखिए ट्रेन लाइन गुजर गया, ठीक है। कहीं अगर बारिश हो जाए ना तो यहाँ अगर आप छोटा गाड़ी वगैरह कुछ लेके आओ तो निकालना बड़ा मुश्किल होगा भाई। और ये देखे, ये सारे शायद गन्ने का खेत है। गन्ना का फसल खूब उगता है यहाँ पर, स्पेशली इससे जो गुड़ निकाला जाता है ना, तो ये बिज़नेस ज़्यादातर चलता है यहाँ पर। और यहाँ से देखिए पूरा माहौल, इस विलेज वाला माहौल। तो यहाँ से थोड़ा आगे जाएंगे हम, जाके दाएं साइड पे एक रास्ता है ना, उसी से हमें अंदर जाना है इस विलेज पे। यस यस, अच्छा अच्छा। और देखिए यहाँ से बहुत ज़्यादातर गन्ने का खेती है यहाँ पर, बीच बीच में भुट्टे का खेती भी है। और यह गाय भैंसों को चराने के लिए चारा भी उगाया जाता है यहाँ पर। इधर से ना काफ़ी छोटा गांव है ये, मुश्किल से 30-40 घर होगा इस पे, 30-40 फैमिली होगा यहाँ पे इस गांव पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी देखिए गन्ने खेत का बीचों बीच से एक छोटा सा रास्ता है और इसी से हमें निकाल के आगे जाना है। या जाते वक्त कुछ ध्यान रखना है, कहीं आँख में अगर इसके पत्ते वगैरह काफ़ी धार होते ना, कहीं आँखों में फंस गए तो। और इस बीचों बीच निकाल के हम आखिरकार आके पहुंच गए लालू भैया के घर पे। ये अपना लालू भैया के घर है। तो aptf कैंप से करीबन 1 किलोमीटर या 1.5 किलोमीटर होगा ये जो विलेज है। और अभी यहाँ से अपना काम जितना भी था वो ख़त्म हो चुका है। अभी यहाँ से हम नि-, वापस निकल जाएंगे, फिर Lumding टाउन के लिए निकलेंगे।